हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ प्रभात पुद्दार और आप देख रहे हैं बुक रिव्यूज विद खबरी आज हम एक ऐसी किताब के बारे में चर्चा करने वाले हैं रिच डैट, पूर डैट, रुबर्ट की वास्की के जिसका मेरी लाइफ में बहुत बड़ा सवर रहा है, मैं ऐसे कह सकता हूँ कि मेरी लाइफ में जिन तीन किताबों का सवर बहुत जादा रहा है, उसमें से ये एक है, बाकी दोनों है दा फांटन हेड और गौडफादर, खेर हुआ ये कि काफी वर्ष पहले के बात में ट्रे ये से दिखता था ही, कही न कहीं इस किताब ने चेंज कर दिया, रॉबर्ट के उसकी बताते हैं कि पैसे के साथ आपका व्यवार क्या होना चीए, पैसा तो बहुत लोग कमाते हैं, लेगिन क्या हरवेक्ती अमीर बन जाता है, तो ऐसा तो नहीं होता, उसका रीजन क्या है तो उन्होंने कहीं न कहीं इसको explain किया है, और ये बताने की कोशिश की कि आप ऐसा क्या करें कि लाइफ में आप थोड़े से आगे बढ़ जाएं, ठीक हैं, तो एक बहुत beautiful चीज़ वो कहते हैं कि हमको हमेशा ऐसा लगता है कि अगर हम जादा पैसे कमाने लगे तो हम अमी जीए, आज आप 20,000 रुपे कमाते हैं और 18,000 रुपे आपका खर्चा है, तब बचाते कितने 2000 रुपे बचाते हैं, जैसे ही 30,000 कमाने लगेंगे, तो आप अपने खर्चे भी बढ़ा देंगे, बहतर रेसुरेंट्स में खाएंगे, जादा बार बहर जाएंगे, कपड़ कमा के 2000 रुपे, और कोई 10,000 कमा के 3000 रुपे बचा रहा है, तो वो वेक्ति जो 3000 रुपे बचा रहा है, वो actually month end में आपसे दामीर है, यानि it is not about how much you earn, it is about how much you save, जिसके current वेक्ति जीवन में आगे बढ़ता है, अच्छा एक और बहुत अच्छी शीज़ उन्हों ने कही, ब महीने बर उन्होंने खर्चा कि और अंत में 30 तारीक को जो पैसा बचा, वो माना जाता है कि यह हमारी saving है, रॉबर्ट के उसके कहना है कि अगर आप ऐसा करेंगे, यानि income minus expenditure equal to saving अगर आप करेंगे, तो यह बहुत effective नहीं है, आपको saving करनी है first, यानि पहली तारीक को, जिस income minus saving is equal to expenditure, और आप मानेंगे नहीं कि यह मैंने अपनी life में apply किया, जब तक मैं एक सरकारी नौकरी में था, मैं पैसा नहीं बचाता था, जरूरत नहीं थी, सरकारी नौकरी थी, पैसा आता था, सम्हाँ वो पैसा नहीं टिका, वो निकल गया, लेकिन उसके बाद मैंने पैसे से मही ना निकालता था, तो उसने मेरी फिर भी थोड़ी capital बिल्ट कर दे तो यह तो एक ऐसा point है, जो मैंने personally try किया है, और यह मैं आपको भी बहुत highly recommend करूँगा, एक और चीज़ है, उन्होंने कहा है कि जीवन में आगे कैसे बढ़ता है, माल लीजिये, आपकी महीन की जरूरते हैं 10,000 रुपए की, महीने भर माकी जो खर्चे होते हैं, अब आपकी तंखा भी कित्ती है 10,000 रुपए, तो 10,000 कमाओगे, 10,000 खर्च करोगे, at the end of the day, zero, अगर आप 12,000 कमाते हैं, और 2000 रुपए इंवेस्ट कर देता हैं, फिर 12,000 कमाएं, फिर 2000 इंवेस्ट कर रहें, इसके ब्याज से, इसके इंट्रेस्ट से, या इसके प्रॉफिट से आप कुछ कमाने लगेंगे, यानि एक दिन आएगा, जब आप 10,000 रुपए महीने का ब्याज या प्रॉफिट या इस प्रकार की कोई passive income कमाने लगेंगे, जिसके लिए आप महनत नहीं कर रहें, उस दिन से जीवर में आपकी growth चालू हो जाएगी, क्योंकि तब आपको survival के लिए काम करने की जरुफिट नहीं पड़ेगे, 10,000 रुपए मेरे पास महीने का ही रहना, अब मैं काम कर रहा हूँ क्योंकि मुझे मज़ा आता है, या उससे में ज़्यादा पैसा कमा सकता हूँ तो यह हमारे intention होना चाहिए, रॉबर्ट क्योस्की ने अपने एक personal example दिया, उन्होंने का उनकी wife एक car खरीदना चाहती थी, तो अब उसके लिए जाहर सी बात है, थोड़ा पैसा जेप से लगाएंगे, थोड़ा loan लेंगे, तो इन्होंने मना कर दी अपने wife को, उन्होंने क करते जाएं, तो रॉबर्ट क्योस्की ने लगातार पैसा इन्वेस्ट किया, और उसके return से फिर कुछ सालों बाद उन्होंने कार खरीदी, और बड़ी interesting चीज़ उन्होंने कहीं, उन्होंने कहा कि हमें ऐसा लगता है, जो luxurious item है, वो अमीर लोग पहले लेते हैं, और गरीब सबसे पहले एक luxury item लेता है, और अमीर luxury item सबसे end में खरीदता है, यानि अगर आज आज आप वेक्ति हैं, आपकी अच्छा गरीब और अमीर से मतलब मान सकता का है, rich dad, poor dad क्यों मतलब क्या है, एक वेक्ति जिसकी मान सकता थोड़ी सी ऐसी है, जो अमीर आदमी की है, और एक प्रकार का कोई vacation पर चले जाएंगे, यानि आप एक गरीब वेक्ति हैं, आपने actually पहले gratification ले लिए, पहले आपने enjoy कर लिए, पहले luxury item खरीद ले, लेकिन अमीर मान सकता है का आदमी उस लाग रुपे को शायद invest कर देगा, और इंतजार करेगा कि इस से fruits आए, इस से हम कु आपको अभी enjoy नहीं करना है, अभी आपको invest करना है, enjoyment आपका थोड़ा बाद में आएगा, एक बड़ी controversial चीज भी कही उन्होंने, उन्होंने कहा कि एक मकान होता है का आदमी का, उसको हम सब asset मानते हैं, संपत्ती मानते हैं, तो बहुत संपत्ती की definition किया है, तो उन्होंने क कोई भी चीज जो हमको income generate करके दे, वो संपत्ती है, जो चीज खर्चा करवा है हमारी liability है, तो बहुत logical चीज है, आज आपने car खरीदी, तो क्या वो आपको income generate कर रही है, unless कि आप उसको उबर वगरा में चलाने लगें, और अगर personal use कर रहे हैं, तो वो income generate नहीं कर रही है, व आप उनको assets actually बोल नहीं सकते हैं, हाँ technically वो assets हैं, लेकिन Robert Kiosky के हसाब से नहीं है, और बड़ी interesting और controversial चीज उन्होंने कही है, उन्होंने कहा जो मकान होता है, house होता है, वो house को हम assets मानते हैं, लेकिन उनका ये कहना है, कि आज आपने 5 लाग में एक मकान खरीदा, कल वो 5 करो का हो गया, तो क्या आपकी संपत्ती बढ़ गई, until, unless आपको मकान बेचने को तयार नहीं है, तो 5 करोड का हो या 5000 करोड का हो जाए, उस मकान की कोई value नहीं है, वो जित्ता आपका किराया बचा रहा है, वो उसके लायक है, बट अगर आप उसको बेचने को तयार नहीं है, तो actually मकान आपका otherwise income generating asset नहीं है, जबकि हम भारत में तो खास और से मानते ही हैं कि मकान की value बढ़ गई, बढ़ गई, लेकिन आपने खर्च किया गया, आपने उसको बेचा किया, उससे कुछ कमाया थोड़ी आपने, taxation, अब यह taxation थोड़ा सा technical है, लेकिन मजाएगा आपको, बढ़ आप कमाते हैं, आपकी salary है, आप 10,000-50,000 रुपे महीने के कमाते हैं, उस पर tax देते हैं, और बाद में आपके घर के खर्चे, बिजली का बिल, घर में जो नौकर काम कर रहे हैं, पेट्रोल वगरा का खर्चा करते हैं, लेकिन यही taxation जब एक company देती है, यह एक business देत हैं, तो थोड़ा सा अंतर आ जाता है, महीने में 50,000 का दंदा किया, उसके बाद मौकर की तंखादी, बिजली का बिल, सारे खर्चे निकाले, उसके बाद जो मुनाफ़ा बचा उस पर tax देता है, एक business, याने एक household, एक individual अपनी income पर tax देता है, और एक business अपने profit पर tax देता ह याने एक विक्ति को हमेशा individual income की जाग है, बिजनस income की तरफ जाना चाहिए, यार आपने कभी देखा होगा, शायद आपके आसपस कोई business man आप देखते हूंगे, वो हरो 3-3 सालों में नहीं कार लेता है, तो आपको ऐसाल, आपने अगर नहीं देखा तो मेरे साथ तो बहु या आपके प्रॉफिट में से माइनस हो जाता है, फिर दो साल और, याने तीन साल तक आपके depreciation माइनस करें, टेक्स कम कर सकते हैं, इंडिविजवल को ऐसा कोई फायदा भारत में मिलता नहीं, तो याने कही ना कही शाद हमको सोचना चाहिए, कि हमको ऐसा alternate income, कोई ना कोई अपने business start करने चाहिए, ये भी Robert Kiosky कहते हैं, अच्छा, एक बड़ी general चीज़ कहते हैं, वो लेकिन गहरी चीज़ है, make your money work for you, इनका ये कहना है कि जैसे आपको 10,000 रुपे महीने के आपके खर्चे हैं, अगर किसी महीने आपने काम नहीं किया, तो 10,000 रुपे आपको नही अपने किताब लिख दी, अब किताब तो बाजार में आपने डाल दी है, अब वो तो दिन भर बिक रही है, आप रापको जब सो रहें तो भी शायद आपकी किताबे बिक रहेंगी, पैसा आएगा, यूट्यूब के आपने वीडियो बना दिया, अच्छे वीडियों चल ग ट्रेडिंग की मेंटालिटी नहीं होनी चाहिए, उन्होंने बहुत अच्छा एक्जामपल दिया, माली जब पचास रुपए में आपने कोई सामान खरीदा, एक बुक खरीदी और साथ में बेज दी, मुले ये ट्रेडर मेंटालिटी है, दस रुपए कमा लिए आपने, ल यूट्यूब पर आते हैं, एक फिल्म का रिव्यू करने वाला भी एक वैल्यू एडिशन कर रहा है उस फिल्म से और उसकी कारण वो पैसा कमा रहा है, तो वैल्यू क्रेशन हमारे बैक आउप दा माइंड में हमेशा रहना चाहिए, तब शायद हम बहुत जीवन में आगे या पाए, एक सैलरी क्लास से हम बिजनेस क्लास में जा पाए, यह किताब मैं आपको highly recommend करूँगा, आप चाहिए किसी भी शेतर के वेक्ति हों, आप student हों, आप नौकरी कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, क्योंकि यह, क्योंकि शायद मैंने पूरी जीज़े तो touch नहीं कर रोबर्ट कियोस्की ने खुद वैल्यू क्रियेट करी, उनकी किताब भयंकर हिट हो गई, तोड़फोल हिट हो गई, तो उन्होंने इसी की सीरीज पर पता नहीं, 14 किताबे निकाल दी, रिजड़ाट पूर्ड़ाट फाउंडेशन बना दिया, याने आपने उस ब्रांड को इतना एक्स्टेंड करके चूस लिया, कि वो खुद करोड़पती अरपती आदमी बन चुके हैं, तो लीडिंग फ्रॉम दा फ्रेंट की उन्होंने जो चीज कही है, वो एक्चुली करके बताई है, खिर उन चीजों को हम बाद में बात करेंगे, मेरा परसनल सजेशन है, कि ये किताब हर वेक्ति के लिए है, अच्छा बहुत सारी लेंग्वजेज में, अगर आप अंग्रेजी नहीं समझते हैं, या डिफिकल्टी होते हैं, तो हिंदी में भी आपको किताब मिल जाएगी, तो इसी के साथ आज का वीडियो हम खत्म करते हैं, और जुड़े लिए साथ क्योंकि खबरी के और खबर पनुदर झाल झेजा सब बहुत सब खि llev का वीडियो हम खत्म तो एंग्रेख